दोस्तों, बात करने वाले हैं कोचीन शिपयार्ड के बारे में। आपको बताना चाहूँ कि हाल फिलहाल में इस कंपनी के क्वार्टर टू के नतीजे डिक्लेयर हुए। अब देखिए, नतीजे तो काफ़ी सारी कंपनियों के हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, लेकिन नतीजों के बाद में कुछ शेयर्स के अंदर प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिली है। कुछ कंपनियां इस तरीके की हुई हैं कि प्रॉफिट बुकिंग के बाद में उनके अंदर अच्छी खासी चाल बनती हुई नजर आई। तो इस कंपनी के नतीजे निकल कर आए थे ग्यारह तारीख में। तो अब आगे का एक्शन किस तरीके से होने वाला है, क्योंकि स्टॉक के अंदर लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी हम लोग को गिरावट देखने को मिली और पॉइंट सेवन जीरो परसेंट के आसपास ये शेयर गिरता हुआ नजर आया था। देखिए, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँ कि काफ़ी सारे निवेशक इस तरीके के हुए हैं कि उन्होंने देखा कि निफ्टी फिफ्टी के अंदर पिछले एक दो साल से लगातार तेज़ी का रुझान बना हुआ है, तो निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक पकड़िएगा, उनके अंदर ही पैसा लगाइएगा और अच्छा खासा पैसा बनता हुआ हमें नज़र भी आता है। लेकिन उठापटक भी बराबर आपको देखने को मिलती है। कुछ ऐसी कंपनियां भी दिखाई दी हैं इसी बीच में कि उनके अंदर लगातार तेज़ी का रुझान बना, बीच में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली, उसके बाद भी अच्छा खासा पैसा बनता हुआ नजर आया है। अब अगर इस कंपनी की बात करें, देखिए मैं कोई मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं है, लेकिन काफ़ी सारे निवेशकों ने इस कंपनी के अंदर माल भी उठाया है, तो उनके लिए मैं बता देता हूं कि इस बार जो एक्शन इस कंपनी के अंदर हम लोग को देखने को मिल रहा है वो कितना शानदार है, या फिर इस कंपनी के अंदर जो नेगेटिव पॉइंट्स निकल कर आ रहे हैं वो क्या हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँ कि कंपनी के जो नतीजे डिक्लेयर हुए थे, इस बार नतीजों के अंदर अच्छा खासा आउटलुक हम लोग को देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट की बात करते हैं तो एक दशमलव तीन छः बिलियन रुपीज़ के आसपास निकल कर आया था। यहाँ पे अगर पिछले साल का देखें तो वन पॉइंट वन बिलियन के आसपास ही हम लोग को दिखाई दिया। Profit year on year basis बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। इसी तरीके से प्रॉफिट के अंदर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी उछाल देखने को मिल रहा है। यहाँ पे अगर बात करते हैं दूसरे जो पॉजिटिव पॉइंट्स की, वो है कंपनी का रेवेन्यू। तो इस बार कंपनी के रेवेन्यू के अंदर भी उछाल देखने को मिल रहा है, लगभग छः दशमलव नौ छः बिलियन रुपीज़ के आसपास निकल कर आया। और अगर बात करें पिछले साल की, तो पिछले साल लगभग छः दशमलव छः बिलियन के आसपास ही हम लोग को दिखाई दे रहा था। तो revenue year on year basis पे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। और अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस देखें तो तीन दशमलव दो नौ बिलियन रुपीज़ के आसपास निकल कर आया। तो देखिए, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी रेवेन्यू के अंदर बढ़त देखने को मिल रही है। अब बात करते हैं तीसरे मजबूत पॉइंट के बारे में, तो आपको बताना चाहूँ कि जो कंपनी का इबिटा मार्जिन है लगभग one point six six billion rupees के आसपास दिखाई दे रहा है। और अगर पिछले साल का देखें तो वन पॉइंट थ्री बिलियन के आसपास निकल कर आया था। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे इसके अंदर भी तेज़ी देखने को मिल रही है। अब अगर बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में, जो मजबूती का कारण इस कंपनी के अंदर दिखाई दे रहा है वो ये है कि कंपनी ने इस बार डिविडेंड डिक्लेयर किया है और लगभग छः रुपये प्रति शेयर के हिसाब से कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर करती हुई नजर आ रही है। तो बड़ी हलचल नतीजों के अंदर इस बार देखने को मिली है। चाहे शेयर के अंदर आपको गिरावट देखने को मिली हो, लेकिन इस बार इस कंपनी के जो नतीजे निकल कर आए थे, नतीजों के अंदर अच्छा खासा आउटलुक हम लोग को देखने को मिला है। अब जिन कंपनियों के नतीजे अच्छे खासे निकल कर आ रहे हैं और शेयर के अंदर हम लोग को गिरावट देखने को मिल रही है, तो उनके अंदर एक अपॉर्चुनिटी बन सकती है खरीदने के लिए। अब देखिए, जैसे कि मैंने आपको अभी स्टार्टिंग में बताया कि नतीजे अच्छे खासे हैं, लेकिन अब रिटर्न की बात करते हैं तो पिछले एक महीने के अंदर उठापटक शेयर में देखने को मिली।
नीचे तीन सौ उनचास रुपये तक के लेवल देखने को मिले और उसके बाद में तेज़ी का रुझान बनता हुआ नजर आया। तीन सौ चौहत्तर रुपये तक के लेवल आपको इसके अंदर देखने को मिले। नतीजे डिक्लेयर हुए और शेयर के अंदर हम लोग को गिरावट भी देखने को मिली है, प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। नतीजे अच्छे खासे हैं। अब कंपनी के अंदर और भी काफ़ी सारे मजबूत पक्ष हमें इस तरीके के देखने को मिल रहे हैं जो कि बयां करते हैं कि कहीं ना कहीं आगे आने वाले दिनों में हमें शेयर में तेज़ी देखने को मिल सकती है। सबसे पहली बात तो यह है कि कंपनी लो डेप्ट है, तो लो डेप्ट ये कंपनी है। दूसरी बात यह है कि कंपनी के जो प्रमोटर्स हैं, कोई भी प्लेज होल्डिंग हमें प्रमोटर्स की तरफ से नहीं देखने को मिल रही है। यहाँ पे अगर देखा जाए जो कि एफ I as हैं या फिर एफ पी I की बात करें या फिर जो इंस्टीट्यूशंस हैं बड़े-बड़े, तो वो अपनी होल्डिंग, शेयर होल्डिंग पैटर्न्स इस कंपनी के अंदर बढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं। तो यहाँ से भी हम लोग को मजबूत पॉइंट इस कंपनी के अंदर देखने को मिल रहे हैं। अब देखिए स्ट्रांग मोमेंटम बना हुआ है इस समय। अगर देखा जाए जो प्राइस चल रहा है शेयर का, तो शॉर्ट और मीडियम या फिर लॉन्ग टर्म मूविंग एवरेज से इस समय ऊपर ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो ये तो मजबूत पक्ष इस कंपनी के अंदर हम लोग को देखने को मिल रहे हैं। कुछ ऐसे भी पक्ष हैं जो कि यहाँ पे वीकनेस इस कंपनी के अंदर बताते हुए नजर आ रहे हैं, तो उनके बारे में भी हम लोग को यहाँ पे जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो एक एक करके बात करते हैं दोस्तों। मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो पहला पॉइंट यहाँ पे निकल कर आ रहा है वीकनेस का, वो ये है कि अगर म्यूचुअल फंड्स की बात करते हैं तो पिछले काफ़ी दिनों से या फिर कह सकते हैं कि एक दो क्वार्टर से कुछ इस तरह के एक्शन देखने को मिले हैं कि म्यूचुअल फंड्स अपनी जो होल्डिंग है वो इस कंपनी के अंदर से बेचते हुए नजर आ रहे हैं। देखिए बात की जाए अगर अपॉर्चुनिटीज़ की, तो इस कंपनी के अंदर क्या अपॉर्चुनिटीज़ हम लोग को दिखाई दे सकती है। फिलहाल के डेट में जो आर एस I indicator है, यहाँ पे जो प्राइस चल रहा है इसकी मजबूती यहाँ पे दिखाता हुआ नजर आ रहा है। साथ ही में अगर देखा जाए तो इस समय हाई वॉल्यूम हमें स्टॉक के अंदर देखने को मिल रही है और जो प्राइस है इस समय अच्छा खासा भी चल रहा है, लगातार तेज़ी का रुझान बना हुआ है। लेकिन देखिए बीच में अप एंड डाउन भी आपको काफ़ी सारे देखने को मिले। अगर छः महीने के प्राइस की बात करें तो चार सौ रुपये से ऊपर के लेवल आपको शेयर के अंदर देखने को मिले थे। तो अच्छी खासी गिरावट हुई और उसके बाद में शेयर ने रिकवरी भी की है, तो एक लेवल के आसपास जाने के बाद में शेयर के अंदर हम लोग को मजबूती भी दिखने को मिलती है। तो इस बार नतीजे अच्छे खासे हैं, तो कहीं ना कहीं आउटलुक अब लॉन्ग टर्म में आपको पॉजिटिव इस कंपनी के अंदर लेकर चलना चाहिए। कहीं ना कहीं अच्छा खासा पैसा इसके अंदर हम लोग का बन सकता है। देखिए इस कंपनी के अंदर क्या नज़रिया रखें कि अच्छा खासा पैसा बनता हुआ नजर आए, तो मैं आपको बताना चाहूँ कि अगर आप लॉन्ग टर्म के खिलाड़ी हैं, इस कंपनी के अंदर रुकना पसंद करेंगे, रुक सकते हैं या फिर रुके हुए हैं, आपने ये सोचा होगा कि लगभग एक साल तक मैं इस कंपनी के अंदर इंतज़ार कर सकता हूँ या फिर छः महीने तक मैं इस कंपनी के शेयर को होल्ड करूँ कि अच्छा खासा मुनाफा मुझे इस कंपनी के अंदर देखने को मिले, या फिर आप ओवरऑल लॉस के अंदर बैठे हुए हैं तो ये स्टॉक रिकवर करता हुआ नजर आए। तो मैं आपको बताना चाहूँ कि जो प्राइस लेवल आपको इसके अंदर देखने को मिले थे लगभग चार सौ रुपये के आसपास, चार सौ रुपये से ऊपर ये शेयर चला गया था। तो अगले तीन महीने काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अभी आपको पता है कि बजट भी आएगा फरवरी के महीने में, तो बड़ी हलचल आपको शेयर के अंदर देखने को मिलेगी। तो मुझे ऐसा लगता है कि जनवरी से पहले पहले या फिर हो सकता है कि बजट से पहले पहले ये स्टॉक कम से कम चार सौ रुपये से ऊपर के लेवल आपको बहुत जल्दी के साथ में दिखाता हुआ नजर आने वाला है। इसी तरीके से अगर बात करें स्टॉक के अंदर गिरावट की, तो देखिए कोई भी शेयर इस तरीके का नहीं हुआ है कि इसके अंदर लगातार हम लोग को तेज़ी ही देखने को मिली हो, बराबर गिरावट भी देखने को मिलती है और ऊपर के लेवल भी हमें शेयर के अंदर देखने को मिलते ही रहते हैं। यहाँ पे किसी भी कंपनी के अंदर ऊपर के लेवल सोचकर खरीदारी नहीं की जाती कि तीन सौ इकहत्तर रुपये के आसपास चल रहा है, चार, चार सौ रुपये के लेवल टच करता हुआ नजर आएगा, पैसा बन जाएगा। इसके लिए हम लोग को पहले से ही डिसाइड करके चलना पड़ता है कि स्टॉक के अंदर अगर किसी कारण से नीचे लगभग तीन सौ बीस, तीन सौ तीस रुपये के आसपास तक अगर ये स्टॉक जाता है तो क्या मेरे पास में इतना पैसा अमाउंट है कि मैं इसके, इसके अंदर दोबारा से ख़रीदारी कर सकूं। तो इस तरीके की अगर आप तैयारी पहले से ही करके चलते हैं तो आपको स्टॉक मार्केट से पैसा कमाने से कोई नहीं रोकने वाला है। दोस्तों अगर आप नए हैं, Demat Account ओपन कराना चाहते हैं तो आप, आप स्टॉक के अंदर Demat Account ओपन करा सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.